कोटा शहर को दूसरे विद्युत शवदाह गृह की सुविधा अब उपलब्ध हो सकेगी। नगरीय विकास एवं स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल ने आज कोटा उत्तर निगम द्वारा एक करोड़ पंद्रह लाख की लागत से वार्ड 25 में विकसित किए गए विद्युत शवदाह गृह का लोकार्पण कर जनता को समर्पित किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि इससे पूर्व भी कांग्रेस सरकार ने किशोरपुरा मुक्तिधाम में विद्युत शवदाह गृह का निर्माण करवाया था। कोटा वासियों को अब दूसरे विद्युत शवदाह गृह की भी सुविधा मिल सकेगी। वहीं मंत्री धारीवाल ने वार्ड में जलभराव की सालों पुरानी समस्या से निजात दिलाने वाले 15 करोड़ से निर्माण किए जा रहे नाले के कार्य का भी निरीक्षण कर कहा कि इस कार्य के पूर्ण होने के बाद क्षेत्र के सभी लोगों को सालों की समस्या से निजात मिल जाएगी। बरसों पुरानी क्षेत्र की मांग पूरी हो गई है।
विद्युत विद्युत
शवदाह गृह।
शवदाह गृह का आज लोकार्पण किया गया है। पहला भी हमने ही बनवाया था बनवाया था उस पर आपके किशोरपुरा मुक्ति धाम पे, और ये दूसरा बनाया नगर निगम उत्तर के द्वारा बनवाया गया है। एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए की कीमत आई है। बहुत शानदार जो है वो बिल्डिंग बनाई गई है। इससे बहुत बड़ी राहत मिलेगी लोगों को, लकड़ी भी बचेगी, टाइम भी बचेगा और इससे बहुत बड़ी राहत मिलेगी। तो ये सब काम विकास के काम हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़ा नाला बना रहे हैं जो, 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 जो।
आज वार्ड नंबर 25 के अंदर हाथ से हाथ जोड़ो प्रोग्राम था। हम सुबह साढ़े आठ बजे से घूम रहे हैं और मुझे खुशी इस बात की है कि एक भी ऐसा परिवार नहीं मिला जिसने कोई शिकायत करी हो। सरकारी, सारी सरकारी योजनाएँ, महँगाई राहत कैंप की जो योजना है, सबने तो रजिस्ट्रेशन करा लिया। किसी को पाँच योजनाओं का लाभ मिल रहा है, किसी को चार योजनाओं का लाभ मिल रहा है, पर दो योजनाएँ ऐसी हैं जिसका लाभ प्रत्येक परिवार को मिल रहा है। एक तो बिजली का परि, जो 100 यूनिट बिजली की फ्री का वो है, और दूसरा चिकित्सा का 25 लाख रुपए तक का इलाज जो फ्री है, वो ऐसी दो योजनाएँ ऐसी हैं जिससे पूरे पूरे वार्ड के एक एक परिवार को उसका लाभ मिल रहा है। और आप देखिए ना, एक करोड़ परिवार ने पूरे हिंदुस्तान, पूरे राजस्थान के अंदर इसका लाभ लिया है। पर ये जब तक राजस्थान की एक एक परिवार इसका लाभ नहीं लेगी, जब तक ये योजनाएँ निरंतर अनविरत चालू रहेगी। और यहाँ पे 25 करोड़, 25 करोड़, 15 करोड़ रुपए के किसे नाला बनाया जा रहा है नगर निगम के द्वारा। ये नाला आज से कम से कम 15 साल से इस नाले की रिक्वायरमेंट थी।